हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair वेब प्रोग्रामिंग के इस फ्री कोर्स में, जहां बातें हो रही हैं हमारी जावास्क्रिप्ट वैलिडेशंस को लेके। और लास्ट टाइम मैंने आपको जो वैलिडेशन <clears throat> बताया था, ये वैलिडेशन था नंबर्स को लेके, है ना, कि यदि आपकी कोई भी ऐसी फील्ड है जहां पर आप यूजर से आईडी ले रहे हैं या मान लो फिजिक्स के मार्क्स एंटर कर रहे हैं, सो दैट इस तरीके की किसी भी फील्ड में यदि मैं कैरेक्टर वैल्यू एंटर करता हूं तो आपको वैलिडेशन किस तरीके से अप्लाई करना है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मान लो मैंने कोई कैरेक्टर वैल्यू दे दी है, okay, and if I enter submit button तो it show me the message only number allowed in ID field. Similarly यदि मान लो मैं फिजिक्स के मार्क्स मैं नंबर की जगह कैरेक्टर एंटर कर देता हूँ, so that this validation is applied. तो ये हमने लास्ट टाइम देखा था न्यूमेरिकल वैल्यू वैलिडेशन, कि यदि आपकी कोई भी फील्ड नंबर है तो उस नंबर में अगर कोई भी कैरेक्टर आता है तो हमें किस तरीके से वैलिडेशन अप्लाई करना है। ये मैंने आपको कोड बताया था last time, if you remember. Physics के लिए हमने ये वैलिडेशन लगाया था, इसके अलावा आईडी फील्ड पर हमने ये वैलिडेशन अप्लाई किया था, राइट, ये आईडी फील्ड के लिए। लेकिन अब मुझे बात करनी है कि यहाँ पर अगर मान लो हमारी फील्ड है नेम, और अगर मैं नेम में नंबर लिख देता हूँ सपोज दिस वन, तो यहाँ पर अभी अलाउड कर देगा। देखो आप, यदि मैंने नेम में नंबर लिख दिया, पासवर्ड हमने दिया, कंफर्म पासवर्ड, ये सारे वैलिडेशन मैं लास्ट टाइम आपको बता चुका हूँ, password, confirm password, blank validation, okay. अब यदि मान लो ये मैंने सबमिट किया तो पेज सबमिट हो गया, राइट। इसका मतलब ये है कि आपका पेज इस डेटा को एक्सेप्ट कर रहा है, राइट। और हमें क्या करना है, यदि कोई भी ऐसी फील्ड है जहां पर हमें यूजर से कैरेक्टर वैल्यू रिक्वायर्ड है, लाइक नेम है, फॉर एग्जांपल फादर्स नेम है, मदर्स नेम है, तो इस तरीके की फील्ड में हमें नंबर अलाउड नहीं करना है। तो यहां पर अब मुझे जो वैलिडेशन लगाना है that is a numerical validation, right. तो लेट्स सी किस तरीके से हम न्यूमेरिकल वैलिडेशन अप्लाई करेंगे। तो सी, ये वैलिडेशन मुझे कहाँ लगाना है, नंबर फील्ड्स पे, सॉरी नेम वाली फील्ड पे। तो हमने नेम के लिए ब्लैंक वैलिडेशन अप्लाई किया था, ये हमारा नेम का ब्लैंक वैलिडेशन है। यदि आप सीक्वेंस में कोड देख रहे हैं तो चीजें ज्यादा बेटरली समझ में आएंगी। मैंने आपको पहले भी ये बात बोली है कि आप सीक्वेंस ब्रेक ना करें, ठीक है, क्योंकि ये थर्ड वैलिडेशन है जो हम अप्लाई कर रहे हैं। स्टेप वन पे हमने ब्लैंक वैलिडेशन देखा था, पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड वैलिडेशन देखा था, न्यूमेरिकल वैल्यू अगर ग्रेटर देन हंड्रेड है क्योंकि हम मार्क्स एंटर कर रहे हैं, तो यदि आपको ये वैलिडेशंस लगाने हैं कि नंबर की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन हंड्रेड नहीं होने चाहिए, तो ये वैलिडेशन हमने देखा, ये सी दिस वन, ये पूरा कोड अपना लास्ट लेक्चर से चले आ रहा है। फिजिक्स के मार्क्स जीरो से लेस होंगे या ग्रेटर देन हंड्रेड होंगे तो क्या करना है, राइट। लेकिन अब जो वैलिडेशन हम लगा रहे हैं वो है कैरेक्टर वैलिडेशन। तो ये वैलिडेशन के लिए हमने सबसे पहले ये कंडीशन चेक की कि यदि नेम ब्लैंक नहीं है, if name is not blank, तब मुझे ये वैलिडेशन अप्लाई करना है, राइट। क्योंकि अगर नेम में आपने डेटा दिया है ब्लैंक है तब तो ये बोल देगा कि boss student name can not be left blank, लेकिन अगर ब्लैंक नहीं है तो अब यहां पर ये वैलिडेशन हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे, सुनना ध्यान से। हम एक्चुअली क्या करने वाले हैं, इस फील्ड के हर एक एंटर्ड कैरेक्टर की आस्की वैल्यू चेक करेंगे।
मान लो मैंने यहाँ पर कैरेक्टर दिया वी, ठीक है, वी दे दिया, वी के बाद सपोज मैंने दे दिया यहाँ पे सपोज नाइन दे दिया, ठीक है, वन दे दिया, तो मुझे हर एक कैरेक्टर की आस्की वैल्यू देखना है। और अगर ये आस्की वैल्यू ए से जेड की आस्की वैल्यू के बीच में है, मतलब स्मॉल ए से लेके कैपिटल, सॉरी स्मॉल ए से लेके स्मॉल जेड या कैपिटल ए से लेके कैपिटल जेड, यदि आस्की वैल्यू इस, इस रेंज में है तब तो ये इसको एक्सेप्ट करेगा, राइट। और अगर आस्की वैल्यू इस रेंज में नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है प्रोग्राम में हमें अलर्ट मैसेज देना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे तो किस तरीके से हम आस्की वैल्यू रीड करेंगे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया ए सी के नाम से, है ना, आस्की चूंकि इसमें हमें एक्सेप्ट करना है, और हमने एक लूप लगाया for I equals to zero से लेके I less than S name dot length तक। S name dot length, length is a variable, right, sorry length is a property of text box जिसकी वैल्यू आपने फैच की है एस नेम में, राइट। तो ये एस नेम में हमने वैल्यू एक्सेस कर ली है document dot get element by ID dot S T name, ये वैल्यू हमने फैच कर ली, फंक्शन हमने बनाया JavaScript में, ठीक है। मतलब एक बार फिर से मैं सीक्वेंस आपको बता रहा हूं कि script language equal to JavaScript से हमने एक वैलिडेट नाम का फंक्शन बनाया है। इस फंक्शन में हमने सारी वैल्यू फैच की है और इन वैल्यूज को हम वैलिडेट कर रहे हैं, और ये फंक्शन हमने कॉल किया है हमारे सबमिट बटन पे, ठीक है। ये हमारा सबमिट बटन है और इस सबमिट बटन पर हमने ये फंक्शन कॉल किया है on click return validate, right. तो सीक्वेंस वाइज हमारा थर्ड लेवल पे वैलिडेशन अभी हम बात कर रहे हैं। तो यदि मान लो मुझे यहाँ पर अब वैलिडेशन अप्लाई करना है नेम के लिए, तो हमने नेम के लिए वैलिडेशंस का कोड क्या लिखा है, सी this one, zero से लेके नेम डॉट लेंथ तक हमने एक लूप अप्लाई किया। अब इस लूप में हमें क्या करना है, वन बाय वन हर कैरेक्टर की आस्की वैल्यू चाहिए। तो let's see एक बार ये देखते हैं कि हमें आस्की वैल्यू किस तरीके से मिलेगी। तो यहां पर ये जो एस नेम है, we say that it's an object, तो यहां पर there is a function called char code at. एक होता है कैर एट जो आपको रिटर्न करता है index number, and there is a function called char code at. तो ये कैर कोड एट फंक्शन आपको रिटर्न करेगा पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर की आस्की वैल्यू, मतलब पर्टिकुलर इंडेक्स नंबर पे जो कैरेक्टर है उस कैरेक्टर की आस्की वैल्यू, राइट। तो एक बार अलर्ट से हम आस्की को प्रिंट करके देखते हैं, let's see, ठीक है। तो इफ आई रन दिस, ये देखिए आप, ये मैंने आईडी दिया और नाम में अगर मैंने लिख दिया सपोज विवेक के अलावा वी आई वन के सपोज, तो let's see 86 which is an ASCII value, 105, 49 and 75, ये आस्की वैल्यू उसने मुझे दी है वी आई वन के, ये जो कैरेक्टर्स हैं इनकी आस्की वैल्यू हमें मिल रही है। तो अब मुझे क्या चेक लगाना है कि यदि ये आस्की, मतलब हमने कंडीशन क्या चेक की, यदि आस्की ग्रेटर देन और इक्वल टू 97 है, 97 से लेके मतलब स्मॉल ए से लेके कैपिटल ए, तो सिक्स, पहले 65 से बात कर लेते हैं, 65 से ग्रेटर है and and ASCII less than और इक्वल टू है 97 तक। ठीक है, मतलब 65 से 97 तक हमने पहली कंडीशन चेक की कि यदि आस्की वैल्यू इस रेंज में है, ये देखिए आप एक्चुअली ये कोड क्या है, यदि 65 से 97 के बीच में है, मतलब ये कोड में एज इट इज यहाँ पे कॉपी कर रहा हूँ, लेट्स सी, यदि आस्की वैल्यू 65 से 97 के बीच में है, 65 से 97 मतलब ये हो गए आपके कैपिटल लेटर, 98 से लेके 122 ये हो गए आपके स्मॉल लेटर, और 32 हमने लिया है स्पेस के लिए कि यदि आपकी आस्की इनमें से किसी भी रेंज में है तो इसके आगे नॉट क्यों लिखा है, क्योंकि यदि आस्की वैल्यू इस रेंज में नहीं है तो मुझे ये मैसेज देना है alert only character allowed in name field, only character allowed in name, और वापस से हमने नेम पर फोकस सेट कर दिया, तो ये हमारा जो फोकस फंक्शन है दैट विल कॉल अगेन। ठीक है, और इसी को हमने सिलेक्ट भी कर लिया, तो यहाँ पर हमने सिलेक्ट फंक्शन भी कॉल कर लिया, विल कॉल सिलेक्ट फंक्शन। तो यहाँ पर आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट देखिए, हमने केवल वन बाय वन हर एक कैरेक्टर के आस्की वैल्यू रीड की है और ये चेक लगाया है कि यदि ये आस्की वैल्यू 65 से 97 के बीच में है, जो कि कैपिटल लेटर की बात हो रही है, 98 से 122 के बीच में है, जो कि आस्की वैल्यू, अ, स्मॉल लेटर की बात हो रही है, और 32 आस्की वैल्यू होती है स्पेस की। यदि इनमें से कोई नहीं है नॉट का साइन, तो ये मैसेज आएगा। क्या मैसेज आएगा? Only character allowed in name field. Let's see, एक बार इसको रन करके हम देख लेते हैं। ये मैंने 101 दिया एंड सी, यहाँ पर अगर मैंने कैरेक्टर के साथ साथ नंबर भी दे दिए हैं, okay, and I click on submit button, see only character allowed in the name. ठीक है, अच्छा रिटर्न फॉल्स नहीं लिखा हमने, इसलिए वो हर एक कैरेक्टर के लिए मैसेज दे रहा है रिटर्न फॉल्स। ठीक है, क्योंकि अगर एक भी उसको कैरेक्टर नहीं मिला तो वो सीधे ये मैसेज देगा और फंक्शन से फॉल्स वैल्यू रिटर्न कर देगा, मतलब लूप को मुझे टर्मिनेट करना है, right. So let's see again, ID हमने दिया। अब नाम वाली फील्ड में अगर मैं नाम के साथ में कोई भी नंबर दे देता हूं तो see this only character allowed in name, right. लेकिन अगर मैंने नेम दिया तो इट्स बेटर। ठीक है, अब वो पासवर्ड के लिए मैसेज देगा password can not be blank. Password आपने सही दिया, confirm password can not be blank. Confirm password मैंने गलत दे दिया तो उसने मैसेज दे दिया password and confirm password is not same, right. ये सारे वैलिडेशन मैं आपको लास्ट टाइम बता चुका हूं। यदि फिजिक्स के मार्क्स मैंने 900 से वो दे दिए, इनवैलिड फिजिक्स मार्क्स, क्योंकि ये हंड्रेड के बिलो या इक्वल होने चाहिए। केमिस्ट्री के मार्क्स अगर आपने गलत दे दिए, अगेन दिस मैसेज अपीयर। तो ये सारे वैलिडेशन मैं आपको इसलिए बता रहा हूं। और अगर आपने सब कुछ सही दिया, राइट, अगर आपने मान लो फिजिक्स में 89 की जगह कुछ कैरेक्टर दे दिए तो again it's an only number allowed in physics field, right. तो ये सारे वैलिडेशंस प्रॉपरली हमने अगर आप सारा डेटा प्रॉपर दिया है so that my page post into the server, right. तो ये कॉन्सेप्ट अभी हमने देखा कि किस तरीके से आपको वैलिडेशन अप्लाई करना है यूजिंग जावास्क्रिप्ट। एक बार मैं पूरी एप्लीकेशन फिर से आपको बता देता हूं कि हमने सबसे पहले एक फंक्शन डिफाइन किया वैलिडेट के नाम से जावास्क्रिप्ट में, ठीक है। सारा डेटा हमने रीड किया, सारे सब्जेक्ट का डेटा हमने रीड किया, सारा जो भी आपने लिया है पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड। सबसे पहला वैलिडेशन हमने लगाया ब्लैंक को लेके कि आपकी कोई भी फील्ड ब्लैंक नहीं होनी चाहिए। आईडी अगर ब्लैंक है तो ये वैलिडेशन, ब्लैंक नहीं है तो ये चेक किया कि आपने नंबर की जगह कैरेक्टर तो अलाउड नहीं कर दिया, मतलब नंबर की जगह आपने कैरेक्टर एंटर तो नहीं कर दिया, राइट। नेम अगर ब्लैंक है तो दिस वैलिडेशन, अगर ब्लैंक नहीं है तो क्या ये केवल वही कैरेक्टर ले रहा है जो ए से लेके जेड के बीच में है या स्पेस, तो ये हमने वो वैलिडेशन लगाया, सी दिस वन, राइट। तीसरा validation again blank password confirm password के लिए, यदि दोनों सेम नहीं है तो ये message password and confirm password can not be, must be same, ठीक। फिजिक्स के लिए वैलिडेशन कि अगर जीरो से लेस है या हंड्रेड से अबव है तो इनवैलिड फिजिक्स मार्क्स। तो इस तरीके से हमने ये सारे वैलिडेशन पिछले लेक्चर से अभी तक समझे हैं। तो किस तरीके से फॉर्म वैलिडेशन आपको अप्लाई करना है, आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। जहां पर हमने न्यूमेरिकल फील्ड वैलिडेशन देखा, कैरेक्टर फील्ड्स के वैलिडेशन हमने देखे, ब्लैंक के वैलिडेशन हमने देखे, क्योंकि देखिए जब तक आपका डेटा प्रॉपरली सर्वर पे पोस्ट नहीं होगा, सर्वर साइड एप्लीकेशन उस डेटा को प्रॉपरली एग्जीक्यूशन में यूज नहीं कर पाएंगे। क्योंकि सर्वर साइड एप्लीकेशन में फ्यूचर में अगर आप पाइथन पढ़ रहे हैं तो हो सकता है आप डीजैंगो को यूज करें, अगर आप जावा पढ़ रहे हैं तो आप सर्वलेट जेएसपी को यूज करेंगे। सो जो भी सर्वर साइड एप्लीकेशन है they want the actual data, right. क्योंकि अगर सर्वर पे डेटा गलत जाएगा तो ऑब्वियसली बात है कि आपकी एप्लीकेशन पूरी गलत हो जाएगी, मतलब, अ, एरर शो करेगा प्रोग्राम, राइट। एक ऑप्शन ये भी होता है कि हम सर्वर पे वैलिडेशन चेक कर लें, लेकिन the best option is that client side validation, क्योंकि सर्वर ट्रैफिक मतलब आप डेटा लेके सर्वर पे जा रहे हो और सर्वर पे जाके ये पता चला कि डेटा गलत है तो ऑब्वियसली बात है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज हो जाएगी, एप्लीकेशन फिजिबल नहीं रहेगी। So that will apply this client side validation concept. तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि किस तरीके से क्लाइंट साइड वैलिडेशन हम अप्लाई करते हैं यूजिंग जावास्क्रिप्ट। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में ऐसे ही जावास्क्रिप्ट के कुछ और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के साथ। और यदि वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिए और बने रहिए इस कोर्स में, क्योंकि अभी बहुत से और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम आगे देखने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.